हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, RRB group D result update official notice, अब पीईटी की तैयारी शुरू कर दो। जी हाँ फ्रेंड्स, अब आप लोग के पीईटी में बहुत ज़्यादा समय नहीं बचा है क्योंकि अब ऑफिशियल नोटिस भी आ चुका है। तो अब आप लोग को अपनी तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, अदरवाइज़ बहुत लेट हो सकता है। लेकिन अब आप लोग कहेंगे इस पर भी बहुत सारे कन्फ्यूजन्स मतलब क्रिएट हो रहे हैं, बहुत सारे अफवाहें फैले, जैसे रिजल्ट को लेकर अफवाहें फैल रहे थे। <coughs> क्योंकि आप जान रहे हैं रिजल्ट को लेकर के भी नवंबर फर्स्ट वीक से ही लगातार अफवाहें फैलाई जा रही थी तमाम यूट्यूबर्स के द्वारा। लोग रोज़ रोज़ तमाम दावे कर रहे थे, कंफर्म न्यूज़ आ चुका है नवंबर फर्स्ट वीक में रिजल्ट आ जाएगा, नवंबर सेकंड वीक में आ जाएगा, नवंबर थर्ड वीक में आ जाएगा, पंद्रह नवंबर बीस नवंबर ये वो फलाने में लोग डेट दे रहे थे। लेकिन मैं एक लौता था आपको क्या बोला था फ्रेंड्स कि आपका रिजल्ट जो दिसंबर में आएगा हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है, नवंबर में कहीं से भी कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। और जिसको अभी भी Doubt है मेरे पुराने वीडियोस उठा करके देख सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं मैं चैनल से कभी कोई वीडियो डिलीट नहीं करता हूँ, चाहे बात सही साबित हो या फिर झूठ साबित हो। वैसे झूठ बहुत कम केस में साबित हुए होंगे, आप भी लोग जानते हैं, ठीक है। अभी तक जितना मैं इन्फॉर्मेशन दिया हूँ सही ही दिया हूँ, चाहे कट ऑफ की वीडियो चाहे कोई वीडियो हो, अभी तक जितने एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैंने दिया सारे कट ऑफ सही निकले हैं, ठीक है। <coughs> लेकिन अफवाहों का दौर जारी है। कोई कह रहा है कि पीईटी में दस दिन बचा है, कोई कह रहा है पंद्रह दिन बचा है, कोई कह रहा है आरटीआई में बताया गया पंद्रह दिन केवल शेष बचा है। जैसा एक नमूना ये ले लीजिए, ये देखिए आरटीआई में भी मिली कंफर्म न्यूज़ पीईटी के लिए सिर्फ पंद्रह दिन। भैया इनको यही नहीं मालूम है कि आरटीआई किस लिए होता है। आरटीआई कभी भी फ्यूचर का इन्फॉर्मेशन नहीं देता है और इन्होंने थंबनेल ऐसा लगा दिया है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें, ठीक है। मैं आपको कई बार बता चुका हूँ आरटीआई जो होता है केवल आपका फैक्ट बेस्ड इन्फॉर्मेशन के लिए होता है, यानी पास्ट में जो घटनाएं हो चुकी होती हैं उन्हीं के बारे में इन्फॉर्मेशन देता है। आरटीआई हमेशा यही कहता है कि फ्यूचर के इन्फॉर्मेशन के लिए आप ऑफिशियल साइट विजिट करिए, चाहे कोई भी मामला हो, चाहे आरआरबी, आरआरसी या फिर एसएससी कोई भी मामला हो, वो हमेशा यही कहता है। तो कैसे इन्होंने ये थंबनेल बना दिया कि आरटीआई में भी मिली कंफर्म न्यूज़ पीईटी के लिए सिर्फ पंद्रह दिन, और इतने सारे नोटिस कहाँ से दिखाई, नोटिस नंबर एक, नोटिस नंबर दो, नोटिस नंबर तीन। ये जो पहला नोटिस है आरआरसी का है, दूसरा नोटिस है आरआरबी का है, तीसरा नोटिस नहीं है, तीसरा ये क्या है आपका सर्कुलर है। अब सर्कुलर और नोटिस में इन्हें डिफरेंस नहीं मालूम है। चौथा आरटीआई रिप्लाई दिखाएं, आरटीआई रिप्लाई में पंद्रह दिन बचा हुआ पीईटी के लिए, जबकि ऐसा आरटीआई रिप्लाई में कोई रिप्लाई आ ही नहीं सकता है, कोई आंसर मिल ही नहीं सकता है। आप भी जानते हैं, मैं आपको कई बार बता चुका हूँ आरटीआई फ्यूचर के लिए नहीं होता है। तो ये केवल नमूना नहीं है, वीडियो बनाने वाला खुद नमूना है जो बार बार ऐसे अफवाह फैलाता रहता है। आपको एक डेढ़ साल पहले से बोल रहा था कि मेरे पास ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, एलपी टेक का, जेई का, एसएससी का, सबका नोटिफिकेशन इसके पास आ चुका था बंदे के पास, बोल रहा था एक दो दिन में ऑफिशियल साइट पर अपलोड हो जाएगा। और आप देख रहे हैं दो हज़ार बाईस खत्म होने वाला है और अभी तक ऑफिशियल साइट पर कोई नोटिफिकेशन नहीं आया। और मैं आपसे बोला भी था फ्रेंड्स कि इस साल कोई नोटिफिकेशन आने वाला नहीं है, ये सब यूट्यूबर्स भांग खा के वीडियो बनाते हैं, अफवाह फैलाते हैं, बाकी कुछ नहीं है। इन्हें केवल व्यूज़ से मतलब है, बाकी सच्चाई से कोई मतलब नहीं है।
<coughs> मैं आपको बताया था दो हज़ार अठारह उन्नीस वाली वैकेंसी कैसी आई थी, ठीक है। तो अठारह वैकेंसी चली थी, उन्नीस वाली क्यों आई थी? क्योंकि उन्नीस में इलेक्शन था, मैं आपको डायरेक्टली बता दिया था एकदम ओपनली, ठीक है। और अभी भी कुछ ऐसा ही सिचुएशन बन रहा है, जो भी वैकेंसीज आएंगी अब नेक्स्ट ईयर ही आएंगी, ऐसे ईयर खत्म ही हो गया, दिसंबर के कितने दिन बचे ही हैं, ठीक है। अब इधर भी बहुत सारे अफवाह फैलाए गए हैं, बहुत सारे नोटिस वायरल किए गए हैं कि आरपीएफ के पंचानवे सौ वैकेंसी आ रही है, ये आ रही वो आ रही है, ठीक है। तो उसमें केवल यही यूट्यूबर नहीं और भी यूट्यूबर्स अफवाह फैलाए थे। मैं तभी आपको मना किया था कोई वैकेंसी नहीं आ रही है, ठीक है। <coughs> अब मैं किस ऑफिशियल नोटिस की बात कर रहा हूँ पहले उसकी चर्चा कर लेता हूँ। मैं बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स जो कल आरआरसी सिकंदराबाद के साइट पर आई थी। अब उसको लेकर के काफ़ी लोग कंफ्यूज हो गए, कह रहे फेक साइट है, रियल साइट है, ये है वो है, ठीक है। आप लोग को ऐसा इसलिए लग रहा है क्योंकि आप लोग जो है आरआरसी पे अभी तक विजिट नहीं किए हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, रिजल्ट आने के बाद आपको केवल अब आरआरसी पर ही विजिट करना होगा, कोई भी इंफॉर्मेशन आपको आरआरबी पर नहीं मिलेगा, क्योंकि आरआरबी का काम बस था नोटिफिकेशन निकालना, एग्ज़ाम कराना, रिजल्ट देना। उसके बाद सारा प्रोसेस जो है आपके आरआरसी के हाथ में चला जाएगा। फिर आप आरआरबी के साइट को भूल जाएंगे और आपको केवल आरआरसी के ही साइट पर विजिट करना होगा और सारी इन्फॉर्मेशन लेनी होगी। यहाँ तक कि आपका जो पीईटी का एडमिट कार्ड है वो भी आरआरसी के ही साइट पर मिलेगा, पीईटी का रिजल्ट भी आरआरसी के ही साइट पर मिलेगा, ठीक है। सब कुछ अब आरआरसी से ही होने वाला है, केवल रिजल्ट आने के बाद। रिजल्ट तक का प्रोसेस जो है आरआरबी के हाथ में है, ठीक है। <coughs> तो कल नोटिस की हम बात कर लेते हैं, उसको दिखाएंगे नहीं फिर से यहाँ पे बात कर लेते हैं, मतलब मैं दिखाया नहीं था, मतलब आप लोग देख ही चुके हैं कौन सा नोटिस आरआरसी सिकंदराबाद जो आया था कि वो फेक है रियल। तो फ्रेंड्स वो हंड्रेड परसेंट रियल है, फेक नहीं है, और वो साइट भी बिल्कुल रियल है, ठीक है। कुछ लोग कहते हैं पुरानी साइट थी, नई साइट बन गई, ये हो गया था, ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स, वो ऑफिशियल साइट ही है, ठीक है। जब आप सर्च करेंगे S C R dot Indian railways dot G O V dot in, फिर उस पर जाएंगे, उस पर मिल जाएगा आपको, ठीक है। ऐसा एन एफ आर का भी खुलता है, ऐसा एन ई आर का भी खुलता है, सारा साइट लगभग ऐसे खुलता है, ठीक है। उसका लिंक चेंज हो जाता है। <coughs> तो उसको लेकर परेशान तो आप कहेंगे उस पर एग्जैक्ट डेट क्यों नहीं रिजल्ट का जब वो रियल नोटिस है। तो फ्रेंड्स जैसे कि मैं क्या बताया, रिजल्ट देने का काम जो होता है वो आर आर बी का होता है, ना कि आर आर सी का होता है, ठीक है। आरआरबी ने आरआरसी को हिंट कर दिया है कि भैया मैं रिजल्ट देने वाला हूँ, तुम पीईटी की तैयारी कर लो। तो इसीलिए आरआरसी ने कंफर्म कर दिया कि पीईटी जो है सेकंड वीक या फिर third week, sorry first week या सेकंड वीक हम जनवरी से स्टार्ट करेंगे। उन्होंने जो अपना काम था वो लगभग क्लियर कर दिया, <coughs> ठीक है। और मैं फिर से बार कंफर्म कर दूं फ्रेंड्स, जो आरआरसी का काम होता है वो सारे आरआरसी का अलग-अलग होता है, ठीक है, एक साथ नहीं होता है। किसी आरआरसी का तीन जनवरी से स्टार्ट हो सकता है, किसी का चार जनवरी से हो सकता है, किसी का दस जनवरी से हो सकता है, किसी का पंद्रह जनवरी से भी स्टार्ट हो सकता है। यानी यहाँ से क्या होगा कि सारे कैंडिडेट्स आपस में बढ़ जाएंगे, सबका प्रोसेस अलग-अलग होगा, अलग-अलग टाइम पे होगा। जैसा कि आप एनटीपीसी इस बार देख रहे हैं, आरआरबी होने के बावजूद सारे रिजल्ट अलग-अलग आ रहा है, जो फर्स्ट टाइम ऐसा पहले नहीं होता था, क्योंकि आरआरबी से जाना जाता है कि सारा काम एक साथ होता है, ठीक है। रिटन एग्जाम में पहले एक साथ होते थे, लेकिन अब क्या हुआ, अलग-अलग इस बार कर दिया गया है, क्योंकि कैंडिडेट्स इस पर मतलब विरोध किए थे।
ठीक, तो वो नोटिस बिल्कुल रियल फेक नहीं है। और एक नोटिस अभी आरआरबी की तरफ से आना बाकी है, जिसमें आरआरबी आपको बताएगा कि किस तारीख को आपका रिजल्ट आएगा और कितने बजे से लिंक एक्टिव होगा। मैं आपको डेढ़ महीने पहले ही बता दिया था फ्रेंड्स कि आपका रिजल्ट दिसंबर में आएगा, वो भी पंद्रह दिसंबर के आसपास आएगा। ये जो लोग अफवाहें फैला रहे हैं एक नवंबर, दो नवंबर, तीन नवंबर, पाँच नवंबर, दस नवंबर, ये लोग आज से अफवाह नहीं फैला रहे, जब से अपना यूट्यूब चैनल खोले हैं तब से अफवाह फैला रहे हैं। और इस बंदे का मैं एक बात और बताऊं, आ, एक दिन मैंने देख लिया था, ये किसी ने स्क्रीनशॉट भेजा था, ये बंदा बोला था कि साढ़े तीन मिनट में रनिंग पॉसिबल नहीं है, ठीक है, और खुद अपना बोला है कि तीन मिनट बाईस सेकंड या चौबीस सेकंड में रनिंग कंप्लीट किया था। भाई क्यों साढ़े तीन मिनट में रनिंग पॉसिबल नहीं है ग्रुप डी का? ऐसा कैसे कह सकते हो तुम? सबके स्टेमिना के बारे में कैसे जानते हो, सबके प्रैक्टिस के बारे में कैसे जानते हो? तो क्या कह रहा है, जो साढ़े तीन बोले वो फेक बोल रहा है, और यहाँ खुद बोला था कि तीन चौबीस में ये बंदा रनिंग कंप्लीट किया था पिछले वैकेंसी वैकेंसी में, लेकिन मैं जहाँ तक जानता हूँ ये बंदा रिटर्न ही क्वालिफाई नहीं किया था। ये बंदा शुरू से फेक बोल रहा है, शुरू से फेक बोल रहा है। आज की ये कोई नई बात नहीं है, आप खुद उसी वीडियो से पकड़ सकते हो रनिंग वाले दोनों वीडियो से कि अपना बोला कि तीन चौबीस में क्लियर किया, आप फिर दूसरे को बोल रहा है कि साढ़े तीन में पॉसिबल ही नहीं है, ये फेक है। <coughs> और बंदे ने कहीं भी प्रूफ नहीं दिखाया अपने रिजल्ट का कि तीन चौबीस में कब क्लियर किया था, जबकि मैं उस टाइम शायद अपना रिजल्ट का वीडियो डाला था जब मैं अपना फिजिकल क्लियर किया था, ठीक है। मैं तीन चौबीस तो बोलूँगा नहीं क्योंकि तीन चौबीस था नहीं, मेरा तीन चौवन में रनिंग कंप्लीट हुआ था, शायद उसका वीडियो अपलोड होगा, मुझे याद नहीं है, अब तो ऑफिशियल साइट पर लिंक ओपन नहीं होगा, नहीं तभी मैं खोल के दिखा सकता हूँ, <coughs> ठीक है। लेकिन ये बंदा हमेशा फेक बोला है पहले से और आज भी फेक बोलते आ रहा है, चाहे वैकेंसी को लेकर के, चाहे रिजल्ट को लेकर के, चाहे किसी भी काम को लेकर के, एग्जाम डेट के हमेशा ये अफवाह फैलाता है और फैलाते मतलब रहेगा। हमको लगता है फ्यूचर में ये बंदा सुधरने वाला नहीं है। मतलब बोला ना, ये वीडियो के लिए इसका नमूना नहीं, खुद एक नमूना है। <coughs> मैं इसको कई बार समझा चुका हूँ कि भाई रियल इन्फॉर्मेशन दिया करो। अब आरटीआई में कहाँ से कंफर्म न्यूज़ मिल सकता है? पीईटी के लिए पंद्रह दिन बचा हुआ है और इतने सारे नोटिस क्यों दिखा रहे हो? सारे नोटिस ऑलरेडी आ ही चुके हैं, सब कैंडिडेट्स देख ही चुके हैं। ये देखिए, group D result and PET date confirm official notice. भाई आज कौन सी ऑफिशियल नोटिस आई है? ये सारे नोटिस, चारों नोटिस आज ही हैं क्या? तो मतलब हद होती है। मैं भी ऑफिशियल नोटिस लिखा हूँ, लेकिन मैं बता रहा हूँ कल वाली है, ठीक है। <coughs> और मैं पीईटी के बारे में बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं लिखा हूँ चार नोटिस एक साथ आज ही आ गए हैं, ठीक है। और मैं इस पर कल कोई वीडियो बनाया नहीं था, इसलिए मैं आज बता रहा हूँ। ये बंदा कल इस पर वीडियो बना चुका था, तो क्या बोल रहा था कि ये पुरानी साइट शायद है, ऐसा पता नहीं क्या क्या बोल रहा था, किसी ने मुझे कमेंट में बताया था। <coughs> जो भी हो, मतलब ये बंदा सुधरने वाला नहीं है। लेकिन आप लोग अपने पीईटी पर फोकस करिए। ये मैं आपको डेढ़ दो, दो महीना पहले कंफर्म कर दिया था कि आपका जो रिजल्ट है रिटर्न का, यानी सीबीटी का, पंद्रह दिसंबर तक आ जाएगा और आपका जो पीईटी होगा जनवरी फर्स्ट वीक या सेकंड वीक में स्टार्ट हो जाएगा, भी मैं पहले कंफर्म कर दिया था। और ये एग्जैक्टली आरआरसी सिकंदराबाद के नोटिस में आया हुआ है और आसनसोल का डेट भी कंफर्म हो चुका है तीन से पाँच, और शायद फिर ब्लॉक डेट सात को है, <coughs> ठीक है, रिजर्व डेट वो वो भी पहले से ही कंफर्म था। नोटिस आने के पहले से मैं आपको साथ बात बताया था, ये वाला तीन तारीख से आसनसोल में होने वाला है, ठीक है।
क्योंकि ये जानकारी इंटरनली मिल जाती है और जब गोरखपुर या फिर किसी अदर जोन का आएगा इंटरनली, वो भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगा, क्योंकि बहुत से स्टाफ जान पहचान के हैं जो इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। ठीक है, तो आगे जो भी अपडेट होगा मैं आपको दे दूंगा, लेकिन मैं आपसे यही कहूँगा पीईटी की तैयारी में लग जाइए, <coughs> अपने मार्क्स के पीछे परेशान मत होइए, इतना मार्क्स है ये करो वो करो। ठीक है, पीईटी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पीईटी क्लियर नहीं कर पाएंगे तो कुछ भी मार्क्स रहेगा तो आप बाहर हो जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you, जय हिंद, जय भारत।